विरोधक दल से ये पूछना चाहिए, महाझूठी गठबंधन का कौन चीफ मिनिस्टर चेहरा होने वाला है? ajit pawar अपनी लाइन में खड़े हैं, एकनाथ शिंदे अपनी लाइन में खड़े हैं और मैं पुनः ये devendra fadnavis अपनी लाइन पे खड़े हैं। भारतीय जनता पार्टी में खुद ही तीन ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं मुख्यमंत्री बने, तो हमसे सवाल पूछने से पहले जरा अपने गिरेबान में झांके। रही बात आज क्या हो रहा है, आज आप देख रहे हैं कितनी एकजुटता है। महाविकास अघाड़ी एक साथ मिलकर ये लड़ाई लड़ने वाली है और महाराष्ट्र में फिर से सरकार स्थापित करेगी, क्योंकि जनता का प्रेम, जनता का विश्वास जो हमने देखा है Uddhav Thackeray जी के लिए, वो जग जाहिर है। तो हमें पूरी उम्मीद है हम एक साथ लड़कर हम सरकार बनाएंगे।
शिवसैनिकों की कहना है कि उद्धव साहब सीएम बने, मात्र कांग्रेस अभी तक उस पर, मतलब कांग्रेस या राष्ट्रवादी उस पर तय नहीं है, ऐसा दिख रहा है।
महाराष्ट्र में अगर आप कोई भी पोल लेंगे, कोई भी सर्वे करेंगे, तो उद्धव बाला साहेब ठाकरे जी बहुत आगे निकल चुके हैं रेस में। devendra fadnavis हो, भारतीय जनता पार्टी के 3-4 और नेता हो, एकनाथ शिंदे तो बॉटम में है ही, और साथ में ajit pawar जी को भी ले लीजिए, तो उसमें किसी के मन में कोई दो राय नहीं है। और आप लोग जितना मुझसे सवाल करेंगे उतना मैं आप ही के सर्वेस को बोलूंगी, जरा सर्वेस पे ध्यान दीजिए, कौन मुख्यमंत्री बनने वाला है, आने वाला समय बता देगा।
इलेक्शन कमीशन के दोपहर में पीसी होने वाले हैं, तो ऐसा कहा जा रहा है कि महाराष्ट्र के असेंबली इलेक्शन एक्सटेंड हो सकते हैं या फिर ऐसा कुछ निर्णय आ सकता
देखिए, कल प्रधानमंत्री जी ने लाल किले से कहा था कि बहुत खर्चा होता है अलग अलग चुनाव करने का, और जब महाराष्ट्र, झारखंड और आज तक हरियाणा के चुनाव साथ में हो रहे हैं, तो ऐसा क्यों है कि आप जम्मू और कश्मीर, खबर जो आ रही है, जम्मू और कश्मीर और हरियाणा के चुनाव एक साथ करेंगे और झारखंड और महाराष्ट्र के नहीं करेंगे? दिखाता है ये घबराए हुए लोग हैं, ये जानते हैं हार होने वाली है, किसी भी तरीके से सत्ता में बने रहें, महाराष्ट्र को और लूटते रहें, महाराष्ट्र का पैसा डुबाते रहें, महाराष्ट्र का पैसा खोके बना बनाकर अपने घरों में लेकर चल जाते रहें, ये इनकी वो है, सोच है।
है। महाराष्ट्र में कई ऐसी योजनाओं की घोषणा महाराष्ट्र सरकार ने की है, जिसमें ladki bahin योजना हो या फिर कई और योजना हो, जिनका इम्प्लीमेंटेशन अभी होना शुरू हुआ है। तो ऐसे में अगर इलेक्शन डिक्लेयर होते हैं तो इन योजनाओं का कितना फायदा सरकार को होता है, ये भी एक सवाल है। इसलिए टाइम लगा सकते हैं।
देखिए, नहीं, ये उसके लिए नहीं है कि जनता को किसी तरीके का फायदा हो, इनका कैसे फायदा हो, कैसे लूट मचाए रखें, इसलिए वो सत्ता में रहना चाहते हैं। ये जानते हैं वापस नहीं आने वाले हैं, पर महाराष्ट्र को इतना लूट लो, इतना लूट लो कि महाराष्ट्र वासी जो हैं आपका कर्ज चुकाते रह जाएं। ये दिक्कत है इन तीनों झूठे गठबंधन की। तो ये लोग कितना भी इसको आगे बढ़ाने की कोशिश करें, ये जनता के लिए नहीं है, ये अपने खुद के खोखे के लिए है।
ABP Majha, उघडा डोळे, बघा नीट.